हेलो फ्रेंड्स, मैं Amarjeet आप सभी को हमारे चैनल A SMART HELP पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप अपना voter ID card को अपने aadhar card के साथ कैसे Link कर सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में इस काम को आप अपने मोबाइल के थ्रू कर सकते हैं और मैंने मोबाइल के थ्रू ही करके दिखाया है फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम ना हो।
देने वाला।
अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए देखते हैं voter ID card को aadhar card के साथ Link कैसे करते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और इसमें सर्च करना है voter helpline. Voter helpline search करने के बाद आपको सबसे ऊपर में ये एप्लीकेशन दिख जाएगा, आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर डिस्क्लेमर दिया हुआ है, तो नीचे में आप यहाँ पर देख सकते हैं I agree लिखा हुआ है। इस पर आपको टिक मार्क करना है और यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर भाषा सेलेक्ट करने के लिए आएगा लैंग्वेज, तो यहाँ पर आपको जो लैंग्वेज सेलेक्ट करना है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर इंग्लिश ही सेलेक्ट करूँगा और भाषा सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा। नीचे में यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखिएगा एक एक्सप्लोर का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है इलेक्ट्रोल ऑथेंटिकेशन form 6B, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आ जाएगा। कभी-कभी ये सर्वर प्रॉब्लम के कारण खुलने में लेट होता है, तो आप कुछ टाइम बाद भी ट्राई कर लीजिएगा। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है let's start, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है, तो यहाँ पर कोई भी मोबाइल नंबर आप डाल दीजिएगा, ये नहीं कि आधार के साथ Link है वही नंबर डालना ज़रूरी है। यहाँ पर कोई भी मोबाइल नंबर डालकर आप सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दीजिएगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद नीचे में आपको यहाँ पर ओटीपी डालना है और ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आपके पास voter ID नंबर है या नहीं है। अगर आपके पास voter ID card number नहीं है तो नो पर क्लिक कीजिएगा और है तो यस पर क्लिक कीजिएगा। तो मेरे पास voter ID नंबर है तो मैं यस पर क्लिक करके और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर बोल रहा है कि आप अपना voter ID नंबर यहाँ पर डालिए और नीचे में आप अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए। आप अपना voter ID नंबर यहाँ पर डाल दीजिएगा और स्टेट सेलेक्ट करके और फेच डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी डिटेल्स होगा इसमें आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सारा चीज़ मिलाने के लिए आपको बोल रहा है और नीचे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आधार डिटेल्स मांग रहा है आपसे। यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तब आपको इस पर टिक मार्क करना है।
ऐसे ही आप इस पर टिक मार्क नहीं कीजिएगा। और यहाँ पर आप आधार नंबर डाल ही दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग voter ID card को आधार कार्ड के साथ ही लिंक कर रहे हैं, तो यहाँ पर नहीं डालने का कोई मतलब नहीं बनता है, इसलिए आप यहाँ पर आधार नंबर डाल दीजिएगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और प्लेस में आप अपने गाँव का नाम या ब्लॉक का नाम डालकर और डन पर क्लिक कर दीजिएगा। डन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सारा डिटेल्स आपको नज़र आ जाएगा और यहाँ पर आपको सही सही से मिला लेना है। और स्क्रॉल करके आप अपना सारा डिटेल्स मिलाकर और नीचे में आपको कंफर्म का ऑप्शन दिख जाएगा, आप कंफर्म कर दीजिएगा। कंफर्म पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा उसके बाद आपको यहाँ पर thank you का एक पॉपअप आएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है your application has been submitted successfully on date. यहाँ पर डेट आपको दिखा देगा कि आपने किस तारीख को अपना ये रिक्वेस्ट डाला है और नीचे में आपको आपका रेफरेंस आईडी मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल के थ्रू voter ID card को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स। जय हिंद।